सादर जय सिया राम आप सभी को। कन्नड़ के प्रसिद्ध लेखक और रिटायर्ड प्रोफेसर आदरणीय ks भगवान ने माँ सीता और श्री राम जी पर एक टिप्पणी किया है जो निश्चित सोचनीय है हम सनातनियों के लिए, क्योंकि उन्होंने यह स्टेटमेंट दिया है कि राम पुरुषोत्तम नहीं है। राम जी ने सीता का निर्वासन कर दिया, सीता को जंगल में भेज दिया गर्भावस्था में, शंबूक नामक एक शूद्र का वध करते हैं राम, तो वो पुरुषोत्तम नहीं हो सकते। तो उनके इस टिप्पणी का मैं उत्तर देना चाहती हूँ। निवेदन उनसे यही है कि आप शिक्षा के इतने उच्च स्तर पर एक प्रोफेसर के पद पर रहे हैं और भाषा शैली का आपको ज्ञान तो होगा ही निश्चित, तो आप संस्कृत भाषा का यदि आपको ज्ञान हो और निश्चित ज्ञान होगा, मैं निवेदन करना चाहूंगी कि भाषा शास्त्री या भाषा विशेषज्ञ कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस चीज को प्रमाणित किया है कि वाल्मीकि रामायण जो युद्ध कांड तक लिखी गई है वही वाल्मीकि जी ने लिखा है और उत्तर कांड का जो अंश है वो प्रक्षिप्त जोड़ा गया है, क्योंकि हमारे यहाँ कई आक्रांताओं का आगमन होता रहा है, विश्वविद्यालय जलाए गए, ग्रंथों के साथ छेड़छाड़ की गई है हमारे, तो लोगों में मतभेद पैदा करने के लिए, समाज को तोड़ने के लिए, राम के प्रति श्रद्धा कम करने के लिए लोगों ने आ, कुछ प्रक्षिप्त अंश जोड़ दिए, क्योंकि राम का व्यक्तित्व ऐसा नहीं है कि वो सीता निर्वासन करें या शंभू जैसे तपस्वी का वध करें, क्योंकि हमारे राम जो पुरुषोत्तम राम है वो तो निषाद राज को गले लगाते हैं। राम के राज्य का रहने वाला केवट राम का अत्यधिक प्रिय है। और यही नहीं, शबरी जैसे भीलनी के हाथ से भगवान श्री राम बड़े चाव और भाव से उसके बेर को, कंदमूल फल को खाते हैं। इतना प्रेम निषाद राज से, इतना प्रेम आदिवासी जनजातियों से जो सुदूर क्षेत्र में रहते हैं उनसे भगवान श्री राम को प्रेम है। उतना किसी संभ्रांत या अभिजात्य वर्ग के लोगों से राम को प्रेम नहीं था जितना कि अभिजात्य से दूर जो जीवन यापन करते हैं जंगलों में, उससे राम प्रेम करते हैं। तो निश्चित ये जो उत्तरकांड की कथा है सीता को निर्वासन की और शंबूक के वध की, ये प्रक्षिप्त अंश है, वाल्मीकि रामायण के अंतर्गत नहीं है, क्योंकि वाल्मीकि जी ने जब युद्ध कांड को विश्राम किया रामायण को, तो उन्होंने ये अंत में डिमडिम उद्घोष किया कि भगवान श्री राम राजा बनकर के इस प्रकार ग्यारह हजार वर्षों तक राज्य किया बढ़िया से, और उसके बाद जय बोल दिया। तो जब ये कथा विश्राम हो गई, आत्मकथात्मक शैली में राम जी की कथा को उन्होंने विश्राम कर दिया, तो जब राम जी इस प्रकार से राज्य किए, जय घोष हो गया, तो अब फिर से दूसरी कथा वो प्रारंभ क्यों करेंगे?
कई कई बार ऐसा होता है कि ग्रंथ में कुछ लोग अलग से दूसरे लोग आते हैं और कुछ अपनी लेखनी को भी उसमें जोड़ देते हैं। जैसे एक पौम चरियु ग्रंथ था, वो भी राम पर ही है और उसमें पहले उनके पिताजी ने यानी स्वयंभू ने लिखा, फिर बाद में कुछ अंश त्रिभुवन ने उनके बेटे ने पूरा किया। तो कई बार ऐसा हो जाता है। तो निश्चित वाल्मीकि रामायण के भी साथ ऐसा ही है, क्योंकि राम जैसा मर्यादा पुरुषोत्तम व्यक्ति कभी ऐसा कर ही नहीं सकता जो सीता का सम्मान करते हैं। और सीता जब वन के लिए प्रस्थान करने वाली होती हैं, कैकेयी जी माँ सीता को वस्त्र देती हैं जंगल में जाने के लिए, और वो वस्त्र माँ सीता धारण करने का तरीका उनको नहीं आता है, समाज में संकोचवश खड़ी हैं, तो आ, माता सीता को संकोचवश देख करके श्री राम जी समाज में सबके सामने ही ऐसे पति हैं जो प्रियतमा सीता को आकर के अपने हाथों से वस्त्र धारण करवाते हैं, जिसको समाज के सामने सीता की मर्यादा और सीता के सम्मान की इतनी परवाह हो, इतनी चिंता हो, वो राम कभी सीता को गर्भावस्था में जंगल में छोड़ देंगे, वो निश्चित ये सोचनीय विषय है, ये कभी हो ही नहीं सकता। और जो राम शबरी के फलों को खाते हैं, जो राम निषाद और केवट को गले लगाते हैं, जो राम वानरादि गिद्ध जटायु जैसे व्यक्ति को लेकर के अपने गले से लगाते हैं और वानरों के साथ समूचे युद्ध को परिणाम तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं, वो राम कभी शंबूक नामक शूद्र का वध कर ही नहीं सकते। इसलिए ये निरा एक निराधार कहा जाए, क्योंकि भाषा शैली अलग है वाल्मीकि जी की, तो उत्तरकांड की भाषा शैली अलग है, युद्ध कांड तक की भाषा शैली अलग है। तो मेरा निवेदन यही है आदरणीय प्रोफेसर साहब से कि आप अपने बयान को पुनः विचार करें और भगवान राम माता सीता पर टिप्पणी करने का प्रयास बिल्कुल ना करें, क्योंकि हमारी पद्धति, हमारी सनातन जो संस्कृति है, यहाँ तो राम से पहले सीता का नाम लिया जाता है, यहाँ तो कृष्ण से पहले राधा का नाम लिया जाता है। तो ऐसे राम कभी सीता का निर्वासन कर ही नहीं सकते, सीता को जंगल नहीं छोड़ सकते। जो नारियों का इतना सम्मान करते हैं, अहिल्या के चरण स्पर्श करते हैं, ऐसे राम सीता को जंगल में छोड़ दे, वन में छोड़ दे, ये निश्चित आपके लिए भी ये सोचनीय है। आप एक बार पुनः से वाल्मीकि रामायण का शब्द जो शैली है उस पर ध्यान दें और जितने भी भाषा विज्ञान वाले लोग हैं, कई लोगों ने इस चीज को प्रमाणित भी किया है कि वाल्मीकि जी की जो भाषा शैली है संस्कृत की, वो युद्ध कांड तक अलग दिखाई पड़ती है और उत्तरकांड से प्रारंभ से ही वो भाषा शैली अलग दिखाई पड़ती है। तो इसलिए निश्चित है कि किसी और ने बाद में आकर के उस उत्तरकांड को जोड़ दिया हो तो समाज में बांटने का काम और समाज में विभेद पैदा करने के लिए और राम के व्यक्तित्व पर प्रश्न चिन्ह खड़ा हो सके, इसलिए ऐसा उत्तरकांड जोड़ दिया गया जिसमें सीता निर्वसन और कई ऐसी कथाएं हैं जो निश्चित वो राम के व्यक्तित्व से मेल नहीं खाती। और हमारे राम जी मर्यादा पुरुषोत्तम रहे हैं और हम सभी सनातनियों के लिए प्रेरणादायक हैं। और निश्चित राम कथा हमारे जीवन का दर्पण है। हमें जीना कैसे है, हमें रहना कैसे है, यदि सीखना है तो राम कथा अवश्य सुननी चाहिए। गंभीरता से इस विषय पर विचार करें। और इसी के साथ जय सिया राम, जय जय श्री राधे।